एक भारत स्रेष्ट भारत एक भारत स्रेष्ट भारत की बहुत सुन्दर तश्वीर आज यहां दिख रही है आज इस कारकम का रूप स्वरूप बहुत विशाल है अपने आप में अईतिहासिक है केवडिया में गुजरात के गवर्नर श्री आचारिय देवरत जी गुजरात के मुख्यमंत्री बीजय रुपानी जी उपस्तित है परताप नगर में गुजरात विदान सभा के स्पीकर श्री राजेंदर त्रिवेजी जी एमदाबाद से गुजरात के डेप्यूटी सीएम नितिन पतेल जी दिल्ली में केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सईयोगी प्यूश गोवेल जी विदेश मंत्री जैसंकर जी डॉक्टर हर्षवर्दन जी दिल्ली के मुख्यमंत्री भाई अर्विन केजरिवाल जी हमारे साथ जुड़े हैं मद्द्रदेश के रिवा से मुख्यमंत्री सिवराज्ची चम्वान जी हमारे साथ है मुंबई में महराष्टर के मुख्यमंत्री भाई उद्दव ठाकरे जी भी उपस्तित है वारानसी से यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदितिना जी हमारे साथ जुड़े हैं इनके अलावा तमिलनाडु समेत अन्य राज्य सरकारों के मान्य मंत्री गण, साउसद गण, विदायक गण भी आज इस विशाल कारकम में हमारे साथ है। और सबसे बड़ी खुची की बात है कि आज आनन्द में सरदार वलब भाई पटेल के बुरहत परिवार के अनेक सदस्य भी आज हमें आशिरवात देने के लिए आये हैं। आज कला जगत के अनेक वरिश कलाकार, खेल जगत के अनेक सितारे, बेवी बहुत बड़ी मात्रा में इस कारकम्स के साथ जुड़े हैं और इन सभी के साथ हमें आशिरवात देने के लिए आये हुए इश्वर का स्वरूप जैसे हमारी जनता जनारदन, हमारे प्यारे नई और बहनों, हमारे सभी भारत के उजवल भविश का प्रतिनी दित्व करना वाले, बालगण, आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन, रेल्वे के इतिहास में संभव तह पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब एक साथ देश के अलग-अलग कौने से एकी जगह के लिए इतनी ट्रेनों को हरी जंडी दिखाई गई हो, आखिर केवडिया जगह भी तो ऐसी है, इसकी पहचान देश को एक भारत, स्रेष्ट भारत का मंत्र देने वाले, देश का एकी करन करने वाले, सरदार पटेल की दुनिया की सबसे उची प्रतिमा से, स्टेच्य अफ यूनिटी से हैं, सरदार सरोवर बांच से हैं, आज का ये आयोजन सही माइने में भारत को एक करती भारतियर रेल के विजन और सरदार वल्लभाई पटेल के मिशन दुनों को परिभाशित कर रहा है, और मुझे इस बात की खुशी है कि इस कारकम में अलग-अलग राज्यों से इतने जन प्रतिनिदी भी मौझूद है, मैं आप सभी का आभार व्यक्त करता हूँ, आज केवडिया के लिए निकल रही ट्रेनों में एक ट्रेन पूर्ची तलैवर, डॉक्तर एमजी रामचंद्रन सेंटर रेल्वे स्टेशन से भी आ रही है, ये भी सुखत संयोग है कि आज भारत रतना M.G.R. की जैनती भी है, M.G.R. ने फिल्म स्क्रिन से लेकर पॉलिटिकल स्क्रिन तक लोगों के दिलों पर राज किया था, उनका जीवन, उनकी पूरी राजनितिक यात्रा, गरीबों के लिए समर्पित थी, गरीबों को सम्मान जनक जीवन मिले, इसके लिए उन्होंने निरंतर काम किया था, भारत रतना M.G.R. के इन आदर्शों को पूरा करने के लिए, आज हम सब प्रयास कर रहे हैं, कुछ साल पहले ही देश ने उनके सम्मान में चेन्नई सेंट्रल रेल्वे स्टेशन का नाम बदल कर M.G.R. के नाम पर किया था, मैं भारत रतने M.G.R. को नमन करता हूं, उन्हें स्रधान्जली देता हूं, साथियों, आज केवडिया का देश की हर दिशा में, हर दिशा से सीधी रेल कनेक्टिविटी से जूड़ना, पूरे देश के लिए एक अध्वूत ख्षान है, हमें गर्व से भरने वाला पड़ है, थोड़ी देर पहले, चेन्ने के अलावा वारानसी, रीवा, दादर और दिल्ली से, केवडिया, एक्स्प्रेस और एंदाबाद से जन्सरताब्य एक्स्प्रेस केवडिया के लिए निकली है, इसी तरह केवडिया और प्रताबनगर के बीच भी मेमू सेवा शुरू हुई है, डभोई चान्दोत रेल लाइन का चौड़ी करण और चान्दोत केवडिया के बीच की नई रेल लाइन अब केवडिया की विकास यात्रा में नया आध्याय लिखने जा रही है, और आज जब इस रेलिवे के खारकम से मैं जुड़ा हूँ, तो कुछ पुरानी स्पुरूत्या भी ताजा हो रही है, बहुत कम लोगों को मानूं होगा कि बड़ोदा और रभोई के बीच में नेरोगेज रेलिवे चलती थी, मुझे अक्सर उसमें यात्रा करने का आफसर रहता था, माता नर्वदा के पती मेरा एक जमाने में बड़ा विशेश आकरसन रहता था, मेरा आना जाना होता था, जिवन के कुछ पल मानूं दर्वदा की गोद में बिताता था, और उस समय इस नेरोगेज ट्रेन से हम चलते थे, और ये नेरोगेज ट्रेन का मजा ये था, कि आप उसकी स्पीड इतनी धीमी होती थी, कहीं पर भी उतर जाईए, कहीं पर भी उसमें चड़ जाईए, बड़े आराम से, इवन कुछ पल तो आप साथ-साथ चले तो ऐसे लगता है कि आप की स्पीड जाता है, तो मैं भी कभी इसका मजा लूटता था, लेकिन आज बब वो ब्रॉड गेज में कनवर्ट हो रहा है, इस रेल कनेक्टिविटी का सबसे बड़ा लाब, स्टेची आफ यूनिटी देखने आने वाले तुरिष्टों को तो मिलेगा ही, ये कनेक्टिविटी के वड़ियां के आदिवासी भाई बहनों का जीवन भी बदलने जा रही है, ये कनेक्टिविटी सुभीदा के साथ साथ रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी लेकर आएगी, ये रेल लाइन मान नर्वदा के तट पर बसे, करनाली, पोईचा और गरुडेश्वर जैसे आस्त्वा से जुड़े महत्वपुन स्थानों को भी करेक्ट करेगी और ये बात सही है, ये पूरा क्षेत्र एक प्रकार से spiritual vibration से भरा हुआ क्षेत्र है और इस वबस्ता के कारण जो आमतोर पर अध्याष्ट में गतिविदी के लिए यहां आते हैं, उनके लिए तो बहुत ही एक प्रकार था, ये बहुत बड़ी भेट शोकात है, भाईयों औ बहनों, आज केवडियां गुजरात के सुदूर इलाके में बसा, एक छोटा सा ब्लॉक नहीं रह गया है, बलकि केवडियां बीश्वके सबसे बड़े टूरिस्ट डैशनल सेन के रुप में आज उभर रहा है, स्टेची अफिनिटी देखने के लिए, अब स्टेची अफिनिटी से पर जादा टूरिस्ट पहुचने लगे है, अपने लोगकारपन के बाद करीब करीब पचास लाक लोग स्टेची अफिनिटी को देखने आ चुके हैं, कोरोना में महिनों तक सब कुछ बंद रहने के बाद, अब एक बार फिर के वड़िया में आने वाले टूरिश्टों की सज्ञ्या तेजी से बढ़ रही है, एक सर्वे में अनुमान लगाया गया है, कि जैसे जैसे केनेक्टिविटी बढ़ रही है, बविश में हर रोज एक लाख तक लोग के वड़िया आने लगे गिए, साथियों, छोटा सा खुबसूरत के वड़िया, इस बात का बहत्रीन उदारण है, कि कैसे प्लान तरीके से परियावरण की रक्षा करते हुए, एकोनमी और एकोलोजी दोनों का तेजी से विकास किया जा सकता है, यहाँ इस कारकम में उपस्तित बहुत से गणमान्य लोग, शाहिद के वड़िया नहीं गए होंगे, लेकिन मुझे विस्वास है, कि एक बार के वड़िया की विकास यात्रा देखने के बाद, आपको भी अपने देश की इस शांदार जगह को देखकर के गर्व होगा, आपको दुनिया का बहतरीन, फैमिली टूरिस्ट डेजिनेशन बनाने की बात की जाते थी, तो लोगों को यह सपना ही लगता था, लोग कहते थी यह संभवी नहीं है, हो ही नहीं सकता, इस काम में तो अडे को दुशक लग जाएंगे, खेर पुराने अनुभव के अधार पर उनकी बातों में तर्क भी था, न केवडिया जाने के लिए चोडी सडके, न उतनी स्रीट लाइट हैं, न रेल, न टूरिस्टों के रहने के लिए बहतर इंतजाम, अपनी ग्रामिन पुर्ष्ट भूमी में केवडिया देश के अन्य छोटे से गावों की तरही एक था, लेकिन आज कुछी वर्षों में केवडिया का काया कल्प हो चुका है, केवडिया पहुंचने के लिए चौड़ी सडके हैं, रहने के लिए पूरा टैंड सीटी हैं, अन्य अच्छे इंतजाम हैं, बहतरीन मोबाइल कनेक्टिविटी हैं, अच्छे अस्पताल हैं, कुछ दिन पहले सी प्लेंग की सुविदा शुरू हुई हैं, और आज देश के इतने सारे रेल रूट से के बढ़िया एक साथ जुड़ गया है, ये शहर एक तरह से कम्प्लीट फैमिली पैकेज के रुपे सेवाई दे रहा है, स्टेजी अफिनिटी और सरदार सरो और बांत की भव्यता, उनकी विशालता का हैसास, आप के बढ़िया पहुँचकर ही कर सकते हैं, अब यहां सेंक्डो एकड में फैला, सरदार पटेल, जूलोजिकल पार्क है, जंगल सफारी है, एक तरफ आयुरुवेद और योग पर आधारित आरोग्य वन है, तो दूसरी तरफ पोशन पार्क है, रात में जगमगाता गलोग गार्डन है, तो दीन में देखने के लिए कैक्टस गार्डन और बटल फाइल गार्डन है, तुरिष्टों को घुमाने के लिए एक तक क्रूज है, तो दूसरी तरफ नवजवानों को साहस दिखाने के लिए राप्टिंग का भी इंतजाम है, यानि बच्चे हो, युवां हो या बुज़ुर सभी के लिए है बहुत कुछ है, बढ़ते हुए परियतन के कारण, यहां के आदिवासी युवाओं को रोजगार मिल रहा है, यहां के लोगों के जीवन में तेजी से आधुनिक सुविदाएं पहुँच रही है, कोई मैनेजर बन गया है, कोई केफे ओनर बन गया है, कोई गाइड का काम करने लगा है, मुझे आध है, जब मैं जू लोजिकल पार्क में पक्षियों के लिए विशेश एवेरी डॉम गया था, तो वहाँ एक स्थानिय महिला गाइड ने बहुत विस्तार से मुझे जानकारी दी थी, इसके अलावा केवडिया की स्थानिय महिला गया है, उनको हेंडी क्राप के लिए बनाए गए विशेश एक्ता मौल में अपने सामान की विग्री का मोका मिल रहा है, मुझे पताया गया है कि केवडिया के आदिवासी गाउं में दोसो से जानदा रूम्स की पहचान करके उन्हें टुरिश के होम्स्टे के तौर पर विक्सित किया जा रहा है, बाई और बहनों केवडिया में जो रेलवे स्टेशन भी बनाया गया है उसमें भी सुविदा के साथ साथ तूरिजम का ध्यान रखा गया है, यहां ट्राइबल आर्ट गैलेरी और एक वियूइंग गैलेरी भी बनाई जा रही है, इस वियूइंग गैलेरी से परियाटक स्टेश उव यूनिटी को देख पाएंगे, साथियों इस प्रकार के लक्ष और लक्ष केंदरित प्रयास भारतियर रेल के बदलते स्वरूप का भी प्रमाण है, भारतियरेल पारमपारिक सवारी और मालगाड़ी वाली अपनी भूमगा निबाने के साथ ही हमारे प्रमूख, टुरिस्ट और आस्था के जुड़े सरकीट को भी सीधी कनेक्टिविटी दे रही है, अब तो अनेक रूट्स पर विष्टाडोम वाले कोचीच भारतियरेल की यांत्रा को और आकर्शक बनाने वाले हैं, अमदाबाद, केवडिया, जन्शताब्दी एक्सप्रेस भी उन ट्रेनों में से होगी जिसमें विष्टाडोम कोच की सुविदा मिलेगी, साथियों, बिते वर्षों में देश के रेल इन्फरसक्चर को आधुनिक बनाने के लिए जितना काम हुआ है, वो वाकई अभुतपुर्व है, आजादी के बाद हमारी जादातर उर्जा, पहले से जो रोल में वस्ता थी, उसको ठिक ठाक करने या सुधारने में ही लगी लगी, उस दोरान नई सोच और नई टेकनलोजी पर फोकस कम ही रहा, यह एप्रोच बदली जानी बहुत जरूरी थी, और इसलिए बीते सालों में देश में रेलवे के पूरे तंत्र में व्यापक बढ़लाव करने के लिए काम किया, यह काम सिर्फ बजेट, बढ़ाना, घटाना, नई ट्रेनियों की गोश्णाएं करना यहां तक सिमित नहीं रहा, यह परिवर्तन अनेक मोर्चों पर एक साथ हुआ है, अब जैसे केवडिया का रेल से कनेक करने वाले इस प्रोजेक्ट का ही उदारण देखें, तो इसके निर्मान में, जैसे अभी वीडियो में बताया गया था, मौसम ने, कोरोना की मामारी ने, अनेक प्रकार की बहदाएं आई, लेकिन रिकॉर्ड समय में इसका काम पूरा किरा गया, और जिस नई निर्मान टेक्नोलोजी के इस्तमाल अब रेल्वे कर रही है, उसने इसमें बहुत मदद की इस दौरान ट्रैक्स से लेकर पूलों के निर्मान तक नई टेकनीक पर फोकस किया गया, स्थानी अस्तर पर उपलब्द संसाधों का उप्योग किया गया, सिग्नलिंग के काम को तेज करने के लिए वर्चियल मोड के जरिये टेस्ट किये गये, जबकि पहले की अगर स्थितियों में ऐसी रुकावाटे आने पर अक्सर ऐसे प्रोजेक्ट लटक जाते थे, साथियों, डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर का प्रोजेक्ट भी हमारे देश में पहले जो तौर तरीके चल रहे थे, उसका एक उधारण ही मान लिजी है, पूर्वी और पश्चीमी डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर के एक बड़े सेक्षन का लोकारपन, कुछी दिन पहले मुझे करने का मोका मिला, राश्च के लिए बहुत जरूरी इस प्रोजेक्ट पर, 2006 से लेकर 2014 तक, यानि लगभग आठ सालों में सिर्फ कागजों पर ही काम हुआ, 2014 तक एक किलोमेटर ट्रेक भी नहीं भी शाया था, अब अगले कुछ महिनों में कुल मिला करके, ग्यारा सो किलोमेटर का काम पूरा होने जा रहा है, साथियों, देश में रेल नेटवर्क के आधुनी करण के साथ ही, आज देश के उन हिस्सों को रेल्वे से कनेक्ट किया जा रहा है, जो अभी कनेक्टेड नहीं थे, आज पहले से कहीं जादा तेजी के साथ, पुराने रेल रूट का चावडी करण और बिजली करण किया जा रहा है, रेल ट्रेक को जादा स्पीड के लिए सक्षम बनाया जा रहा है, यही कारण है कि आज देश में सेमी हाइज स्पीड ट्रेन चलाना संबभ हो रहा है, और हम हाइज स्पीड ट्रेक और टेकनलोजी के तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, इस काम के लिए बजेट को कई गुणा बढ़ाया गया है, यही नहीं रेलवे एन्वार्मेंट फेंडली भी हो, यह भी सुनिसित किया जा रहा है, के बढ़िया रेलवे स्टेशन भारत का पहला ऐसा स्टेशन है, जिसको सुरुवाद से ही ग्रीन बिल्डिंग के रूप में सर्टिफिकेशन मिला है, भाई और भहनों, रेलवे के तेजी से आदुनी करण का एक बड़ा कारण, रेलवे मेनुफेक्चरिंग और रेलवे टक्लोलोजी में आत्म निर्भरता पर हमारा बल है, हमारा फोकस है, बीते सालों में इस दिशा में जो काम हुआ, उसका परणाम अब धीरे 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 हमारे सामने दिख रहा है, अब सोचिए, अगर हम भारत में हाई होर्स पावर के इलेक्ट्रिक लोकोमेटिव नहीं बनाते, तो क्या दुनिया की पहली डबल स्ट्रेक लॉंग होल कंटेंडर ट्रेन क्या भारत चला पाता? आज भारत में ही बनी एक से एक आधुरिक ट्रेने भारती रेल का हिस्सा है। भाई और भेनों, आज जब भारती रेल के ट्रांस्फोर्मेशन की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं, तो हाइली स्किल, स्पेशालिस्ट मेंपावर और प्रोफेशनल्स भी बहुत जरूरी है। बडोधरा में भारत की पहली डिम रेलवे उनिवर्सिटी की स्थापना के पीछे यही मक्सद है। रेलवे के लिए इस प्रकार का उच्च संस्थान बनाने वाला भारत दुनिया के गीने चुने देशों में से एक है। रेलवे ट्रांस्पोर्ट हो, मल्टी डिसिप्लेनरी रिसर्च हो, ट्रेनिंग हो, हर प्रकार की आदुनिक सुविदाएं हो, यह सारी चीजें यहां उपलब्द कराई जा रहे हैं। 20 राज्जों के सैंकडो मेगावी युवा, भारतिय रेल के वर्तमान और भविश को बहतर बनाने के लिए खुद को प्रशिक्षित कर रहे हैं। यहां होने वाले इनोवेशन्स और रिसर्च से भारतिय रेल को आदुनिक बनाने में और मदद मिलेगी। भारती रेल भारत की प्रगती के ट्रेक को गती देती रहें इसी कामना के साथ। फिर से गुजरात सहीत पूरे देश को इन नई रेल सुविदाओं के लिए बहुत-बहुत बदाई। और सरदार साब को एक भारत स्रेश्ट भारत का उनका जो सपना था। जब हिंदुस्तान के कौने-कौने से Statue of Unitive की पवित्र धरापर देश की भिन्द-भिन्द भाषाएं, भिन्द-भिन्द वेश्वाले लोगों का आना जाना बढ़ेगा, तो देश की एक्ता का वो द्रश्य एक प्रकार चे नित्य वहां लगू भारत हमें दिखाई देगा। आज केवडिया के लिए बड़ा विशेश दिवस है। देश की एक्ता और अखंडिता के जो निरंतर प्रयाद चल रहे हैं। उसमें एक नया ध्याय है। मैं फिर एक बार सब को बहुत बहुत बरहाई देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।